नमस्कार, तो आज हम डिस्कस करेंगे गिरिराज पत्रिका जो कि हिमाचल प्रदेश की साप्ताहिक पत्रिका है। तो जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इस सप्ताह की गिरिराज पत्रिका से बनते हैं उन सभी क्वेश्चंस को हम डिस्कस करेंगे। मई महीने का ये हमारा चौथा पार्ट है। देखिए, इस वीडियो की पीडीएफ फाइल और अदर वीडियो की पीडीएफ फाइल आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी, तो टेलीग्राम चैनल से आप पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए डिस्कस करते हैं आज की वीडियो का फर्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर वन है, recently the Himachal Pradesh cabinet has decided to set a fast track court to try cases of evil and sexual harassment in how many districts. तो हाल ही में हिमाचल प्रदेश कैबिनेट के द्वारा कितने जिलों में दुष्कर्म और यौन उत्पीड़न के मामलों की सुनवाई के लिए फास्ट ट्रैक अदालत खोलने का निर्णय लिया गया है। देखो, अभी हाल ही में कैबिनेट की मीटिंग हुई थी कुछ टाइम पहले ही, तो उसमें ये निर्णय लिया गया था कि तीन जिलों में, ऑप्शन सी जो है वो बिल्कुल सही आंसर है, तीन जिलों में जो है जितने भी मामले आते हैं, चाहे वो दुष्कर्म या यौन उत्पीड़न के हैं, तो उनमें बच्चों का संरक्षण करने के लिए जो है वो फास्ट ट्रैक कोर्ट जो है वो खोला जाएगा। अब ये तीन डिस्ट्रिक्ट कौन कौन से हैं? देखो, एक तो है डिस्ट्रिक्ट शिमला, दूसरा है डिस्ट्रिक्ट किन्नौर, तीसरा है डिस्ट्रिक्ट सिरमौर। डिस्ट्रिक्ट शिमला और डिस्ट्रिक्ट किन्नौर के लिए जो है वो रामपुर में ये फास्ट ट्रैक कोर्ट खोला जाएगा और डिस्ट्रिक्ट सिरमौर में जो है नाहन में ये फास्ट ट्रैक विशेष न्यायालय जो है वो स्थापित किया जाएगा। ये न्यायालय जो है वो एक साल के लिए स्थापित किया जाएगा। ये बेसिक सी चीज़ तो आपको यहाँ से याद रखनी है। तीन कोर्ट कहाँ कहाँ पर स्थापित की जाएंगे, ये चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं, तो ये चीज़ें आप याद रखिए। देखो, यहाँ पर एक और जो इम्पोर्टेंट चीज़ आपको याद रखनी है वो इस तरह से है कि देखो, अठारह साल से कम उम्र के जो बच्चे होते हैं उनको जो है जितने भी दुष्कर्म या यौन उत्पीड़न के मामले हैं उनसे प्रोटेक्ट करने के लिए जो है वो पॉक्सो एक्ट जो है वो इंट्रोड्यूस किया गया है। ये पॉक्सो एक्ट क्या है, इस पॉक्सो एक्ट के बारे में आपको पता होना चाहिए। देखो, इस पॉक्सो एक्ट के बारे में exam में पूछा जा चुका है। दो तीन साल पहले अलाइड में क्वेश्चन पूछा गया था कि चाइल्ड का सेक्सुअल अब्यूज अब्यूज से रिलेटेड जो है वो कौन सा एक्ट रिलेटेड है, तो वो था पॉक्सो एक्ट। इस पॉक्सो एक्ट की फुल फॉर्म क्या है? इसकी फुल फॉर्म है protection of child from sexual offences. ये दो हज़ार बारह का एक्ट है, ये भी आप याद रखिए। अच्छा, ये तो हो गया इसके बारे में, पॉक्सो के बारे में, तो ये चीज़ें आप याद रखिएगा, बेसिक बेसिक चीज़ें हैं। चलिए देखते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, रिसेंटली एक बीघा योजना launched in which sub division. तो अभी हाल ही में जो है वो एक बीघा योजना जो है, मुख्यमंत्री एक बीघा योजना, यहाँ पर मुख्यमंत्री ऐड नहीं किया है मैंने, तो यहाँ पर पीडीएफ में मैं करेक्ट कर दूंगा। मुख्यमंत्री एक बीघा योजना किस उपमंडल में लॉन्च की गई है?
देखो अभी हाल ही में जो है वो मुख्यमंत्री एक बीघा योजना जो है वो काजा उपमंडल में लॉन्च की गई है। ऑप्शन ए जो है वो सही आंसर है। अब ये मुख्यमंत्री एक बीघा योजना क्या है, पहले तो आप क्या याद रखेंगे, पहले आप यहाँ से याद रखिए। देखिए लाहौल स्पीति जो है ऐसा जिला बन गया है जहाँ पर पहली बार वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से ये जुड़ा है। तो लाहौल स्पीति में पहले वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से नहीं जुड़ा था, अब ये भी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से जुड़ चुका है। अब काजा उपमंडल में जो है वो मुख्यमंत्री एक बीघा योजना लॉन्च की गई है। इस मुख्यमंत्री एक बीघा योजना के बारे में आपको पता होना चाहिए। देखो इस योजना में जो है वो महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना, जिसको मनरेगा कहते हैं, इसके साथ इसको जोड़ा जाएगा और अर्थव्यवस्था को मजबूत करने की कोशिश जो है वो की जाएगी। अब यहाँ से आप याद रखिए कि कोई ऐसी महिला है जिसके परिवार के पास जो है वो एक बीघा मतलब 0.4 हेक्टेयर से कम की भूमि है, उसको जो है वो सब्जियां लगाने के लिए, फल लगाने के लिए और किचन गार्डन तैयार करने के लिए जो है वो सहायता दी जाएगी। अब और भी यहाँ से याद रखिए कि महिलाओं को यहाँ पर कौशल भी प्रदान करवाया जाएगा, है ना। इसके अलावा पहाड़ी भूमि का जो समतल, पहाड़ी भूमि को किस तरह से समतल किया जा सकता है, पानी को चैनलाइज किस तरह से किया जाएगा, है ना, इस तरह की चीज़ें जो हैं वो लोगों को बताई जाएंगी, महिलाओं को बताई जाएंगी। तो ये सब आप याद रखिए कि ये योजना है क्या और इसमें क्या कहा गया है, है ना। तो एक बार शॉर्ट में अगर कंपाइल किया जाए इसको तो देखो महिलाओं को मनरेगा के तहत रोजगार भी दिया जाएगा, उनको कौशल भी प्रदान करवाया जाएगा। इस तरह की बातें जो है वो मुख्यमंत्री एक बीघा योजना के अंदर कही गई हैं। तो ये काजा में की गई है लॉन्च, ये आप याद रखिएगा। और मुख्यमंत्री एक बीघा योजना है क्या, चलिए देखते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है ऑस्टियर ढिंगरी जिसको कहते हैं mushroom botanically refer to as, तो लाहौल स्पीति में उगाए जाने वाले ढिंगरी मशरूम का वानस्पतिक नाम क्या है। देखो लाहौल स्पीति में जो ढिंगरी मशरूम उगाया जाता है उसका जो वानस्पतिक नेम है, बोटेनिकल नेम है, वो है ऑप्शन ए। ऑप्शन ए सही आंसर है प्लूरोटस ऑस्ट्रीटस। तो ये इसका जो है वो बोटेनिकल नेम है। अच्छा, इसका नाम आप याद रखिए, ये क्यों न्यूज़ में है पहले तो याद रखिए। देखिए डिंगरी मशरूम लाहौल स्पीति में उगाया जाता है और लाहौल स्पीति के लोगों की आर्थिक को मजबूत करने के लिए ये काफ़ी हेल्प करेगा। हेल्प क्यों करेगा? देखो हेल्प इसलिए करेगा क्योंकि ये काफ़ी महंगा जो है वो बिकता है। अगर आप इसकी बात करेंगे कि ये कितना महंगा बिकता है तो कम से कम भी ये 250 या 300 रुपये प्रति किलो की दर से बिकता है। इसलिए लाहौल स्पीति के लोगों को यहाँ से मदद मिलेगी और उनकी जो आर्थिक स्थिति है उसको उसमें सुधार लाने के लिए भी यहाँ से काफ़ी मदद वहाँ पर मिलेगी। अगर इस मशरूम की बात करेंगे आप ढिंगरी मशरूम की, तो देखो इसमें विटामिन सी पाई जाती है, बी कॉम्प्लेक्स पाया जाता है, ये सब चीज़ें इसमें पाई जाती हैं, इसलिए ये न्यूज़ में भी है। अच्छा, ये तो हो गया ढिंगरी मशरूम के बारे में। यहाँ से बस आपको इसका बोटानिकल नेम ही याद रखना है। अब यहाँ पर दो और नाम भी दिए गए हैं, इनके बारे में आपको याद रखना है। जो ये पेंथरा यूनि यूनिकिया दिया गया है, ये पेंथरा यूनिकिया जो है स्नो लेपर्ड का नाम है। ये स्नो लेपर्ड का साइंटिफिक नाम है। पहले तो इसको याद रखिएगा कि स्नो लेपर्ड का साइंटिफिक नाम क्या है, कई बार exam में ये क्वेश्चन पूछे गए हैं। उसके बाद देखिए न्यूलम्बो न्यू न्यूकीफेरा, न्यूलम्बो न्यूकीफेरा जो है वो क्या है, तो न्यूलम्बो न्यूकीफेरा जो है लोटस का साइंटिफिक नेम है, लोटस जो फ्लावर है उसका साइंटिफिक नेम है ये, ये भी आप याद रखिए। तो ये तीन चीज़ें आप यहाँ से रट लीजिए, याद रखिए, क्योंकि तीनों ही चीज़ें जो हैं वो इम्पोर्टेंट हैं। अब देखो ये तीन चीज़ें हो गई, ढिंगरी मशरूम हो गया, स्नो लेपर्ड हो गया और एक लोटस हो गया। इन तीनों का साइंटिफिक नाम, बोटेनिकल नाम आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The government of Himachal Pradesh also provided e content through which portal to students. तो हिमाचल प्रदेश सरकार विद्यार्थियों को किस पोर्टल के माध्यम से ई कंटेंट प्राप्त करवा रही है? देखो हिमाचल प्रदेश सरकार के द्वारा जो है वो विद्यार्थियों को ई कंटेंट मतलब इलेक्ट्रॉनिक कंटेंट प्रोवाइड करवाया जा रहा है। ये कैसे प्रोवाइड करवाया जा रहा है, कौन सा पोर्टल है? तो ये प्रोवाइड करवाया जा रहा है स्वयं सिद्धम पोर्टल के सहायता से। ऑप्शन ए बिल्कुल सही आंसर है। देखो स्वयं सिद्धम नामक पोर्टल जो है ये जारी किया गया है। इस पोर्टल के माध्यम से जो है वो बच्चों को पाठन सामग्री जो है वो प्राप्त करवाई जा रही है। इसके अलावा क्या याद रखेंगे, इसके अलावा हिमाचल प्रदेश सरकार के द्वारा जो है वो दसवीं से बारहवीं कक्षा वाले बच्चों को जो है हर घर बने पाठशाला नाम से एक कार्यक्रम शुरू किया गया है। इस कार्यक्रम के माध्यम से 10 से लेकर 12 बजे, दोपहर का 10 से लेकर 12 बजे तक जो है वो दूरदर्शन शिमला पर जो है वो कक्षाएं निर्धारित की गई हैं और बच्चों को जो है वो पढ़ाया जाता है। ये हो गया। इसके बाद एक और चीज़ याद रखिए, देखिए केंद्र सरकार के द्वारा जो है वो स्वयं प्रभा ये एक पोर्टल जारी किया गया है। स्वयं प्रभा जो है विद्यार्थियों को जो है वो डीटीएच के माध्यम से, डायरेक्ट टू होम के माध्यम से जो है वो शैक्षणिक पाठन सामग्री उपलब्ध करवाता है। तो ये सब चीज़ें हमने पढ़ी, ये सब चीज़ें आप याद भी रखेंगे। कौन कौन सी चीज़ें, स्वयं सिद्धम पोर्टल, स्वयं प्रभा पोर्टल और हर घर बने पाठशाला नामक कार्यक्रम जो शुरू किया गया है उसके बारे में भी आप याद रखेंगे। तो ये सब हो गया, ये इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, इनको याद रखिएगा, नोट कर लीजिए चाहे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following building earned national recognition and Vishwakarma award 2011 by CIDS। तो ऐसी कौन सी बिल्डिंग है जिसको विश्वकर्मा अवार्ड भी दिया जा चुका है, नेशनल रिकॉग्नाइजेशन भी दी जा चुकी है और CIDS ने ये दिया है। CIDS की फुल फॉर्म क्या है, कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री डेवलपमेंट काउंसिल। दे देखिए यहाँ से आप याद रखिए कि ऑप्शन सी इसका सही आंसर है। निर्माण बिल्डिंग, निर्माण बिल्डिंग को जो है, निर्माण भवन बिल्डिंग एग्जैक्टली इसका नाम है, तो निर्माण भवन बिल्डिंग को जो है ये दिया गया है, खिताब दिया गया है। इसने ये रिकॉग्नाइजेशन प्राप्त की है विश्वकर्मा अवार्ड 2011 में और नेशनल रिकॉग्नाइजेशन भी इसको दी गई है। अब ये बिल्डिंग किसके द्वारा बनाई गई है? ये बिल्डिंग बनाई गई है पब्लिक वर्क डिपार्टमेंट शिमला के द्वारा, इनके द्वारा ये बनाई गई है। तो इसलिए इम्पोर्टेंट क्यों है, गिरिराज पत्रिका में तो इसके बारे में नहीं दिया गया था, परंतु हाँ पब्लिक वर्क डिपार्टमेंट के बारे में बात हो रही थी कि कुछ कार्यक्रम चलाए जा रहे हैं, इस तरह से काम किया जा रहा है, तभी मैंने इस क्वेश्चन को लिंक किया क्योंकि ये क्वेश्चन डिस्ट्रिक्ट मैनेजर के exam में पूछा भी जा चुका है, इसलिए ये आपके लिए और भी इम्पोर्टेंट बन जाता है। ये सब चीज़ें आप याद रखिए इस बिल्डिंग के बारे में। इसको विश्वकर्मा अवार्ड 2011 में दिया गया और ये पीडब्ल्यूडी के द्वारा बनाई गई निर्माण भवन बिल्डिंग इसका नाम है, ये आप याद रखिए। अच्छा, नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्या है। नेक्स्ट है national cadet corps NCC, NCC इसको कहते हैं, वॉज फाउंडेड इन। तो एनसीसी की स्थापना कब हुई थी? देखो एनसीसी की स्थापना जो थी वो हुई थी 1948 में। ऑप्शन डी जो है वो बिल्कुल सही आंसर है। देखो एनसीसी की स्थापना कब हुई थी ये भी गिरिराज पत्रिका में नहीं दिया गया था, परंतु एनसीसी के बारे में बात हो रही थी और एनसीसी का क्वेश्चन जो है वो कई बार exam में पूछा जा चुका है। अब एनसीसी की स्थापना हुई 1948 में। एनसीसी का मोटो क्या है? मोटो इसका इंपॉर्टेंट है क्योंकि मोटो exam में पूछ लिया जा सकता है। देखो एनसीसी का मोटो जो है वो है एकता और अनुशासन, यूनिटी एंड डिसिप्लिन जो है इसका मोटो है। ये इसका मोटो भी आप याद रखिए। स्थापना कब हुई थी ये आपने जान लिया। तो ये बेसिक सी बस इतनी जानकारी आपको यहाँ से याद रखनी है, अगर पूछा गया तो यहीं से पूछा जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है the world day for cultural diversity for dialogue and development every year observed on. तो विश्व में सांस्कृतिक विविधता का दिवस जो है वो कब मनाया जाता है? इस सांस्कृतिक विविधता का दिवस जो है ये मनाया जाता है कब? Option A twenty first May, twenty first May को जो ये मनाया जाता है। अब इसके बारे में गिरिराज पत्रिका में एक पूरा आर्टिकल दिया गया था, इस आर्टिकल से इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट हाईलाइट्स देखते हैं। अब देखो ये विश्व में सांस्कृतिक विविध, सांस्कृतिक विविधता दिवस जो है वो इसलिए मनाया जाता है ताकि दुनिया में जो है वो एक दूसरे की संस्कृति का पता चल सके, एक कंट्री को दूसरी कंट्री की संस्कृति का पता चल सके और जो है हम लोग मतलब पूरे वैश्विक स्तर पर जो है एक दूसरे के साथ सांस्कृतिक संपदाओं को जान सकें, उनको समझ सकें। ये तो हो गया कि क्यों ये मनाया जाता है, क्या इसका एम है। अब देखो, अब यहाँ से आप हमारे इंडिया के कुछ ऐसे साहित्यकार हैं जिनकी कुछ रचनाएं हैं जो आपको याद रखनी है। देखो रविंद्रनाथ टैगोर, रविंद्रनाथ टैगोर को जो था वो गुरुदेव के नाम से भी जाना जाता था। इनकी जो वो फेमस रचना है वो है पुष्पांजलि। इसके बाद हरिवंश राय बच्चन, इनकी जो फेमस रचना है वो है एक मधुशाला। वैसे तो देखो बहुत सारी हैं जो गिरिराज पत्रिका में दी गई हैं, वही हम रिवाइज करेंगे। और मुंशी प्रेमचंद की है गोदान और पंच परमेश्वर। चंद्रधर गुलेरी की जो रचना है वो है उसने कहा था। तो ये आप याद रखिए, ये बेसिक बेसिक चीज़ें आपको याद रखनी है।
क्या क्या हमने डिस्कस किया कि ये क्यों मनाया जाता है, कब मनाया जाता है और कुछ इंपॉर्टेंट साहित्यकार और उनकी रचनाओं के बारे में जाना। तो ये बेसिक चीज़ें आप याद रखिएगा। देखो मुंशी प्रेमचंद के बारे में तो कई बार पूछा गया है, गोदान तो उनका कई बार पूछा गया है, रविंद्रनाथ टैगोर के बारे में पूछा जाता है। बात रही हरिवंश राय बच्चन की, तो इनके बारे में याद रख लीजिएगा कि मधुशाला इनकी फेमस है और चंद्रधर शर्मा चंद्रधर गुलेरी के बारे में भी कई बार पूछा गया है, उसने कहा था ये इनकी फेमस रचना है। नेक्स्ट देखते हैं, international nurses day every year observed on. तो अंतर्राष्ट्रीय नर्स डे जो है वो कब मनाया जाता है? देखो ये जो डे के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है इनके बारे में एक अलग से आर्टिकल जो है वो गिरिराज पत्रिका में आया था, उसको तो हम कंपाइल कर ही रहे हैं साथ में शॉर्ट में। परंतु जो हमारा Instagram है ना, Instagram पर ये क्वेश्चन जब भी कोई डे होता है उस दिन ये क्वेश्चन पोस्ट करते रहते हैं। I hope कि अगर आप Instagram पर हमारे साथ जुड़े हैं तो आप लोगों ने ये क्वेश्चन पहले सॉल्व कर दिए होंगे। तो इंटरनेशनल नर्सेज डे 12 मई को मनाया जाता है, ऑप्शन बी जो है वो सही आंसर है। क्यों ये मनाया जाता है? देखो इंटरनेशनल नर्सेज डे 12 मई को मनाया जाता है। इस दिन जो था फ्लोरेंस नाइटिंगेल का जन्म हुआ था। अब ये अंतर्राष्ट्रीय नर्स डे क्यों मनाया जाता है? देखो स्वास्थ्य सेवाओं में जो था वो नर्सों के योगदान को सम्मानित करने के लिए जो है ये नर्सेज डे मनाया जाता है। क्यों मनाया जाता है? क्योंकि 12 मई 1820 को जो था वो फ्लोरेंस नाइटिंगेल का जन्म हुआ था। देखो ये जो नाइटेंगल फ्लोरेंस थी, फ्लोरेंस नाइटेंगल थी, इनकी जो था वो बड़ी इंटरेस्टिंग स्टोरी है। 1840 ईस्वी में क्या हुआ था कि इंग्लैंड में जो था वो भयंकर अकाल आया था। इस अकाल में जो था लोग जो था वो काफ़ी ग्रसित यहाँ से हुए थे, काफ़ी सफ़र लोगों को करना पड़ा था। ये सब जो था देखकर फ्लोरेंस नाइटेंगल ने डिसाइड किया कि वो जो है वो नर्स बनेंगी। परंतु जब ये बात उन्होंने अपने कुछ फ्रेंड्स के साथ शेयर की तो उन लोगों ने इस बात का विरोध भी किया, परंतु फिर भी वो पीछे नहीं हटी। उन्होंने क्या किया, उन्होंने जितने भी अलग अलग देश थे उनमें जो था वो अस्पताल की स्थिति के बारे में अध्ययन किया और उनकी डेडिकेशन को देखते हुए उनके माता पिता को झुकना पड़ा और उन्हें जो था वो नर्सिंग की ट्रेनिंग करने के लिए अनुमति दी गई। फिर देखो जब भी ये काम करती थी तो बड़ी डेडिकेशन के साथ काम करती थी, मरीजों की देखभाल बड़ी डेडिकेशन के साथ करती थी। इनकी इस डेडिकेशन को देखते हुए जो था वो इन्हें लेडी विद द लैम्प भी कहा गया। लेडी विद द लैम्प कहने के पीछे एक और रीज़न भी है, क्योंकि देखो ये कई बार जो था अध्ययन जब करती थी तो मोमबत्ती के सहारे ये अध्ययन करती थी, तो इसलिए भी इन्हें लेडी विद द लैम्प कहा गया। और देखो 90 वर्ष की आयु में, मतलब 13 अगस्त 1990 को जो था इनका निधन हो गया। तो ये आप अंतर्राष्ट्रीय नर्स डे के बारे में याद रखिए। देखो केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय जो है वो 1973 से जो है ये अवार्ड भी दे रहा है नर्सिस के लिए। कौन सा अवार्ड है ये?
इस अवार्ड का नाम है राष्ट्रीय फ्लोरेंस नाइटिंगेल अवार्ड। तो ये अवार्ड जो था, अवार्ड जो है वो 1973 से दिया जा रहा है केंद्र सरकार के द्वारा, ये भी याद रखिए। तो देखो ये भी हमने पढ़ लिया इसके बारे में। आपके लिए जो आज का क्वेश्चन है वो है when was the sheep breeding farm setup in Juri of Shimla district. तो शिमला जिले में ज्यूरी भेड़ प्रजनन केंद्र कब स्थापित किया गया? प्रीवियस वीडियो मिशन एच की वीडियो में हमने क्वेश्चन डिस्कस किया था। अपना आंसर कमेंट करके जरूर बताएं। That's all for today, thank you for watching the video.